हेलो गाइस, मैं अमित कुमार, मैं अपने YouTube channel Hub Study Point में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। यह सूचना RO ARO के लिए है, जो कि आप देख पा रहे हैं कि 10 लाख से अधिक जो है आवेदन किए जा चुके हैं। यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हैं तो दस लाख उनहत्तर हज़ार सात सौ पच्चीस अभ्यर्थियों ने अंतिम रूप से आवेदन किया गया है। यह ऐसा पहली बार है जो किसी स्टेट एग्ज़ाम में इतने ज़्यादा अभ्यर्थी जो है आवेदन किए हुए हैं। तो बहुत ज़्यादा आवेदन है इस बार, यानी आपको एक पोस्ट के लिए, एक पोस्ट के लिए आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि 2603, ठीक है, केवल एक पोस्ट के लिए 2603 लड़कों पर या स्टूडेंट पर आपको फाइट करना है। अगर आपको एक पद पाना है तो 2603 में से आप एक पद को पा सकते हैं। तो आपको यानी बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है, ठीक है, तो अधिक मेहनत करनी होगी, काफ़ी सटीकता के साथ आप पढ़िए, ठीक है, चीज़ों को बार बार रिवाइज़ करिए, जितना ज़्यादा हो सके रिवाइज़ करिए, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम है 11 फरवरी को कंडक्ट होने वाला है, ठीक है। और पदों की संख्या तो आप जानते हैं 411 पद हैं, जिसमें से 322 पद जो है समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए कुल 40 पद हैं। बाकी और अन्य सहायक समीक्षा लेखा में समीक्षा अधिकारी लेखा 13 पद, इस तरह से पदों की संख्या दिया हुआ है, ठीक है। तो इस बार अभ्यर्थी बहुत ज़्यादा है, तो आपको बहुत सटीकता के साथ पढ़ना है, अधिक पढ़ना है, बहुत पढ़ना है, बहुत ज़्यादा पढ़ना है। अगर आपको फाइट करना है तो आप मान के चलिए कि जीएस में आपको 95 प्लस करना ही होगा, ठीक है। और हिंदी में कम से कम आप 55 प्लस आप करेंगे तो आप जाके आप <clears throat> mains जो है दे सकते हैं। तो आपको 95 प्लस करना है जीएस वाले पोर्शन में, यानी 140 में 95 प्लस ये सही होने चाहिए, ठीक है। काट कूट करके 95 प्लस क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए, ठीक है। तो आपको बहुत ज़्यादा फाइट करना है, हिंदी में भी बहुत आपको यहाँ पे लड़ना है, यानी आप कुल मिलाकर मान के चलिए तो ये लगभग 150 के आसपास, 145-50 के आसपास जो है कट ऑफ रहने वाली है, क्योंकि लड़के जो है 10 लाख लड़के जो है भरे हैं। मान लीजिए उसमें अगर 70% अगर देते हैं फिर भी 7 से साढ़े सात आठ लाख जो है बच्चे जो है एग्ज़ाम तो देंगे ही देंगे। यानी आपको 145-50 तो करना ही करना, इससे नीचे आप भूल जाइए, इससे नीचे आप जो है अगर रहेंगे तो बहुत मुश्किल है, यानी आप कट ऑफ के बिल्कुल करीब न रहिए, आप कट ऑफ से ऊपर रहिए। तो 150 आप करिए, ठीक है, बहुत मेहनत करिए, ठीक है। मैं आपके साथ लगातार बना हुआ हूँ, ठीक है। मैं कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी सभी प्रोवाइड कराऊँ, ठीक है, ताकि आपको एग्ज़ाम आने वाले एग्ज़ाम में बेनिफिट मिल सके, ठीक है। चलिए, तब तक स्वस्थ रहिए, सावधान रहिए। जय हिंद।